हेलो मेरे चांद सितारों को Dr.Anuradha का नमस्कार। आपका स्वागत है मेरे इस YouTube channel Dr.Anuradha's learn biology academy में। कैसे हो आप सब? बढ़िया। पढ़ाई कैसी चल रही है NEET की? एकदम झक्कास नहीं है तो झक्कास कर लो, क्योंकि आज हम सेकेंड वाला चैप्टर शुरू करने वाले हैं इलेवेंथ क्लास का, Biologicalclassification वाला। लेकिन इससे पहले कि हम स्टार्ट करें, अपना मोटो याद रखना है। क्या है अपना motto? We aim, we work hard and we conquer. हम सपने देखते हैं, मेहनत करते हैं और जीत जाते हैं। हालांकि आज मेरे वीडियोस बहुत अच्छे शायद क्लियर, अ, ना दिख पाए फेस, बिकॉज यहाँ लाइट नहीं है, बट आपका नुकसान नहीं होना चाहिए। वीडियोस रेगुलर बनते रहने चाहिए, है ना? पढ़ाई चलनी चाहिए। सो लेट्स बिगिन, करें पढ़ाई। क्या है ये? ये है biologicalclassification, second chapter of eleventh, starting kingdoms. हम्म, देखो ये आज का एक्सेप्टेड क्लासिफिकेशन है, आज के समय में माना जाना। हाँ, पांच किंगडम्स आज के समय में माने जाते हैं। सबसे पहले तो इसी को जान लो, kingdom Monera, Protista, Plantae, Fungi, Animalia. ये मोनेरा के बगल में प्रोकैरियोटिक लिखा है। ये सब क्या है, इसको जानने के लिए लगातार वीडियोस को देखो, आगे पढ़ते हैं। ये सब अभी मैं डिटेल में बताऊंगी। आप देखते हैं टाइप्स ऑफ क्लासिफिकेशन सिस्टम, यानी कि कितने तरीके से इस धरती पर, धरती माता के ऊपर कितने जीव हैं, उन सबको कैसे क्लासिफाई किया जाए, कैसे उनको अलग-अलग ग्रुप्स में बांटा जाए। तीन तरीके हैं। कितने तरीके? तीन तरीके। Artificial classification, natural and phylogenetic. क्या है ये, चलो देखते हैं। लेकिन तीनों नाम याद रखो, artificial, natural एंड phylogenetic. अब बताओ artificial सिस्टम किसने किसने दिया, ये जानो पहले। एरिस्टोटल जी थे, थियोफ्रास्टस थे एंड कैरोलस लिनियस। तीनों नाम याद रखने हैं। Aristotle's classification is artificial system, Theophrastus artificial system, Carolus Linnaeus artificial system. अब जानो कि ये क्या है artificial सिस्टम। ये एक ऐसा सिस्टम है जो किस पे आधारित है? Vegetative characters and androecium and gynoecium structure. क्या होता है वेजिटेटिव कैरेक्टर? एक पेड़ में फूल को हटा दो, बाकी जो भी होगा वेजिटेटिव, रूट, पत्ती, हाँ, स्टेम, सब वेजिटेटिव। एंड फूल में सेक्सुअल पार्ट्स होते हैं, androecium and gynoecium, mommy and daddy part, male female, androecium male part, gynoecium mommy part. हाँ, तो ये जो classification सिस्टम है इन दोनों पर बेस्ड है और दोनों को इक्वल वेटेज मिला है, यानी 50% ये, 50% ये, इक्वल वेटेज। ये जो सिस्टम है नकार दिया गया, क्रॉस। क्यों? क्यों एक्सेप्टेबल नहीं है? Because it gave equal weightage to vegetative and sexual characters, vegetative and sexual characters. क्या, क्या है ये? क्यों ऐसा बोला जा रहा है कि वेजिटेटिव और सेक्सुअल कैरेक्टर्स को इक्वल वेटेज दिया तो एक्सेप्टेबल नहीं है? क्योंकि सेक्सुअल कैरेक्टर्स को ज्यादा वेटेज मिलना चाहिए था। हाँ, देखो वेजिटेटिव कैरेक्टर्स जो होते हैं वो easily affected by the environment, और ये लाइन है वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। कितनी इंपॉर्टेंट? बहुत ज्यादा important. Vegetative characters are easily affected by the environment. अब इस लाइन का क्या मतलब है, क्या कह दिया गया ये? एक्चुअली हम लोग देखते हैं रेगिस्तान में जाते हैं, कैक्टस होता है, वो जो हमें हरा हरा कैक्टस का दिखता है ना, ऐसे ऐसे, ये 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 ग्रीन कलर वाले जो होते हैं वो क्या होते हैं कैक्टस में? स्टेम होते हैं ये। और, और, और उसमें ऐसे ऐसे निकला रहता है, कांटे लगे रहते हैं। क्या है ये? जो कांटे हैं वो कैक्टस की पत्तियां हैं और जो ग्रीन वाला है वो स्टेम है। अलग है ना। अभी धरती पे अपने पास आम का पेड़ देखो, उसकी पत्तियां ग्रीन और स्टेम ब्राउन कलर का होता है। अगर हम लोग जब मॉर्फोलॉजी ऑफ फ्लावरिंग प्लांट्स पढ़ेंगे ना तो बहुत सारे वेराइटीज देखेंगे, किसका स्टेम कैसा, किसका रूट कैसा, कौन सा पानी के पास पाया जाएगा, समुद्र के पास जो पाए जाएंगे उनमें स्पेशल रूट्स होते हैं, जो समुद्री प्लांट्स होते हैं समुद्र के पास, राइजोफोर्स बोलते हैं, सांस लेने वाले प्लांट्स के रूट्स, सांस लेने वाले रूट्स, वो सारी चीजें हम देखेंगे। यहाँ ये बताया जा रहा है कि जितने भी जगह जैसे हेलोफाइट्स और जीरोफाइट्स, क्या कह दिया मैंने, हेलो मतलब जो नमक में उगने वाले, नमक वाली जगह पे है ना, समुंदर समुंदर वगैरह के पास। और जीरोफाइट, जीरो मतलब होता है सूखा पड़ा है जहाँ, रेगिस्तान, वहां उगने वाले। अलग अलग पाइन ट्रीज जो जहाँ एकदम बर्फीले इलाकों में उगते हैं, पाइन ट्रीज की पत्तियां देखी हैं, ऐसे नीडल शेप्ड होती है, नुकीली नुकीली नीडल शेप्ड। क्यों? क्योंकि वहां जब नीडल शेप्ड हो जाएगी तो सरफेस एरिया कम हो जाएगा, बर्फ उसको चोट नहीं पहुंचा पाएगा। अगर कोई पत्ती ऐसे फैली हुई है तो उस पर ज्यादा बर्फ आके गिरेगी ना, और ऐसी पतली सी है तो बर्फ भी कम गिरेगी। तो बहुत सारे एडेप्टेशंस हैं जो पेड़ कहीं अलग जगह है, अलग अलग इन्वायरमेंट हैबिटेट के अनुसार अलग अलग एडेप्टेशंस हैं। और ये एडेप्टेशंस वेजिटेटिव कैरेक्टर्स में बहुत ज़्यादा मिलते हैं, इधर से उधर वेरिएशंस हैं बहुत ज़्यादा, है ना। तो vegetative characters easily affected by the environment. ये कैसे अलग अलग हो गए इवोल्यूशन के टाइम पे? जब इवोल्यूशन हो रहा था तो जैसा इन्वायरमेंट था वैसे ये लोग चेंज होते गए, इवॉल्व होते गए। Vegetative characters are easily affected by the environment. So ये जो सिस्टम है एक्सेप्टेबल नहीं है। अगर एंथर फिलामेंट यानी स्टेमन और कार्पेल वगैरह ये लगभग बहुत ज़्यादा इफेक्टेड नहीं होते इन्वायरमेंट से, इफेक्ट तो चीज़ों का पड़ता है लेकिन फिर भी इतना खतरनाक वाला नहीं पड़ने वाला है जितना वेजिटेटिव कैरेक्टर्स पे पड़ेगा। तो एक कारण ये हो गया कि हमने इस सिस्टम को बोला क्रॉस नहीं है एक्सेप्टेबल। दूसरा क्या कारण है? दूसरा ये कारण है कि जो ये सिस्टम था उसने एकदम रिश्तेदार होते हैं ना भाई बहन, उन्हें दूर कर दिया, बोला कि तुम लोग भाई बहन नहीं हो, तुम लोग दूर जाओ। यानी it separated the closely related species because it was based only on few characteristics. मात्र बोल दिया कि वेजिटेटिव कैरेक्टर ले लो, प्लांट के सेक्सुअल पार्ट्स ले लो और उसके हिसाब से डिवाइड कर दो। इतना ही थोड़ी देखते हैं यार, ये भी देखते हैं इवोल्यूशन कैसे हो, ये वो बहुत कुछ देखा जाता है आज के समय में। तो ये सिस्टम क्रॉस क्यों? Only based on few characters. भाई बहनों को अलग कर दिया, सिस्टम को बोलो फेल, भाई बहन को दूर नहीं करना है। हम्म, अब देखा जाए, आगे बढ़े, एक सिस्टम खत्म, artificial सिस्टम। फिर अपना मोटो याद रखो, क्या है अपना motto? We aim, we work hard and we conquer. सपने देखते हैं, मेहनत करते हैं, जीतते हैं। चलो जीत की तैयारी करें, मेहनत करें। Natural system of classification, इसका एक एग्जाम्पल है बेंथम एंड हुकर क्लासिफिकेशन। क्या एग्जाम्पल है? बेंथम एंड हुकर क्लासिफिकेशन। किसका क्लासिफिकेशन था ये? फ्लावरिंग प्लांट्स, जिन जिन पेड़ पौधों में फूल खिलते हैं। अभी फ्लावरिंग प्लांट्स क्या है? एक्चुअली कुछ ऐसे प्लांट्स हैं जिनमें फूल नहीं खिलते हैं। ये सब हम पढ़ेंगे प्लांट kingdom में। लेकिन अभी ये देखो कि फ्लावर जो फूल खिलने वाले पौधे हैं उनमें बेंथम एंड हुकर classification किया गया था। ठीक है, बेंथम एंड हुकर लोगों ने classification किया। अब देखो natural सिस्टम classification में क्या क्या था, किस पे आधारित था, होता क्या है ये? It was based on natural affinities among organisms. क्या natural एफिनिटी, क्या शब्द है ये, क्या मतलब है इसका? इसका मतलब ये है कि कोई भी ऑर्गेनिज्म बाहर से कैसा दिख रहा है, अंदर से कैसे दिख रहा है। ये फ्लावरिंग प्लांट्स के लिए था। तो वो पेड़ बाहर से कैसा दिखता है और उसको काट दोगे, चीर फाड़ करोगे तो अंदर से कैसा दिखेगा। तो external feature and internal feature, यही है natural एफिनिटी। हाँ, अल्ट्रा स्ट्रक्चर देखा गया। क्या देखा गया? अल्ट्रा स्ट्रक्चर, मतलब पेड़ को अंदर से देखोगे इंटरनल फीचर्स में आता है ये अल्ट्रा स्ट्रक्चर। उसको अल्ट्रा मतलब छोटा, माइक्रोस्कोप में देखने वाला स्ट्रक्चर कि हमने देखा वाओ रूट कैसे दिख रही है, माइक्रोस्कोप में देखेंगे, हाँ छोटा सा अल्ट्रा। एनाटमी, एनाटमी मतलब काटो अंदर से, फिर से माइक्रोस्कोप में देखो कि किस किस चीज से वो बना हुआ है। एनाटमी का हम लोग पूरा चैप्टर पढ़ने वाले हैं, ठीक है, बाद में आएगा। लेकिन अभी ये जानो एनाटमी में क्या है प्लांट की, उसको काटोगे तो अंदर रूट का क्या स्ट्रक्चर है, अंदर से काट के देखेंगे कि कैसा दिख रहा है। देखते हैं माइक्रोस्कोप में अच्छे से कि हाँ ये जाइलम फ्लोएम बहुत कुछ देखते हैं, वो हम एनाटमी में पढ़ेंगे। फिर एम्ब्रियोलॉजी, एम्ब्रियोलॉजी मतलब बच्चा कैसे डेवलप हो रहा है, बच्चा कैसे बन रहा है, male gamete and female gamete, that is sperm and ovum, ovum के फर्टिलाइजेशन के बाद जो प्रोडक्ट बनता है यानी कि एम्ब्रियो, वो कैसे डेवलप होके पूरा प्रोसेस है ना, male gamete female gamete fusion हुआ, जाइगोट बना, जाइगोट का डेवलपमेंट होता है, एम्ब्रियो बनता है। और जैसे ह्यूमन में होता है गैमीट फ्यूजन होते हैं, जाइगोट बनता है, अब बच्चा बाहर जो निकलता है पूरा एक सेल का जाइगोट तो नहीं निकलता है ना, पूरा एम्ब्रियो निकलता है, बेबी पैदा होता है क्यूट सा छोटू सा, हाँ, तो पूरा डेवलप हुआ है वो एक सेल से। आज हम लोग इतने बड़े हैं, कभी हम एक सेल थे, सिंगल सेल के थे। वो पूरा प्रोसेस जो हमारे, हम गर्भ में एक सेल के थे और उसके बाद पूरा एम्ब्रियो बन के बाहर निकले, पूरे प्रोसेस को बोलते हैं डेवलपमेंट के एम्ब्रियोजेनेसिस, और उसकी स्टडी को बोलते हैं एम्ब्रियोलॉजी। वैसा ही है प्लांट्स में। अच्छे से पढ़ाई करो, सेलेक्ट हो जाओगे तो एमबीबीएस के फर्स्ट ईयर के कोर्स में पढ़ना है एम्ब्रियोलॉजी, एनाटॉमी सब्जेक्ट के अंदर पढ़ोगे। फिलहाल यहाँ पेड़ पौधों का पढ़ो एम्ब्रियोलॉजी।
फिर phytochemistry, phyto means plant, chemistry chemical से पूरा केमिकल लोचा है भाई, हाँ दिमाग में नहीं, पेड़ में, फाइटोकेमिस्ट्री, ठीक है। उस पेड़ के अंदर इंटरनल स्ट्रक्चर्स में क्या क्या देखेंगे, माइक्रोस्कोप में एकदम अच्छे से छोटे छोटे स्ट्रक्चर, अल्ट्रा स्ट्रक्चर, एनाटॉमी कैसे क्या बना हुआ है अंदर स्ट्रक्चर, एनाटॉमी का पूरा चैप्टर है बाद में। एम्ब्रियोलॉजी, उसका बच्चा कैसे डेवलप हो रहा है, एक सेल से पूरा बड़ू सा बड़ू बड़ू एम्ब्रियो कैसे बन रहा है। फिर फाइटोकेमिस्ट्री, प्लांट के अंदर केमिकल्स, ठीक है, ये सब इंटरनल स्ट्रक्चर्स। एक्सटर्नल स्ट्रक्चर्स वही कैसे बाहर से दिखती है पत्ती, कैसे दिखता है तना, और कैसे दिखती हैं जड़ें। हम्म, चलो आगे बढ़ो। natural सिस्टम भी हो गया। अब phylogenetic सिस्टम, कौन सा सिस्टम? फाइलोजेनेटिक। लेकिन अपना मोटो याद रखना है, क्या है मोटो? हाँ, we aim, we work hard and we conquer. चलो जीता जाए, जीतने के पहले मेहनत करनी है। Phylogenetic system presently accepted classification, ये है, टिक मारो इसको, यही है आज का एक्सेप्ट किया गया classification, presently accepted classification. It is based on evolutionary relationships. जो फाइलोजेनी है, ये जो शब्द है, इसका मतलब ही है जितने ऑर्गेनिजम्स हैं उनके आपस के रिलेशनशिप्स और इवोल्यूशन के समय उनमें आपस में क्या रिलेशनशिप थे, इवोल्यूशन किसका कैसे एक साथ हुआ, क्या संबंध है इवोल्यूशन रिलेशनशिप, वो सारी चीजें देखी जाएंगी टुगेदर फाइलोजेनी में। और जो classification सिस्टम बेस्ड होगा फाइलोजेनी पर, उसको क्या बोलते हैं? Phylogenetic classification based on evolutionary relationships between various organisms. हाँ, organisms of same taxa have common ancestor. हाँ, सेम टैक्सॉन क्या होता है? टैक्सॉन, टैक्सॉन मतलब ग्रुप, ठीक है। तो एक ग्रुप के जो लोग हैं उनके पूर्वज एक ही थे। अपने और बंदरों के पूर्वज एक थे क्या? इवोल्यूशन में पढ़ेंगे। ड्रायोपिथिकस, ये शब्द कहाँ से आया? इवोल्यूशन का इंतजार करो, इवोल्यूशन चैप्टर का, ट्वेल्थ क्लास के। चलो आगे बढ़ो बच्चा पार्टी, क्यूट क्यूट बच्चा लोग, प्यारे प्यारे, हाँ आंखों के दुलारे। हिस्ट्री ऑफ classification, तीनों सिस्टम हो गए, artificial, natural, phylogenetic. Phylogenetic accepted, ठीक, और पहले दोनों रिजेक्टेड। अब पढ़ो इतिहास classification का। इतिहास पढ़ते हैं ना, कौन? औरंगजेब वाला इतिहास? हाँ औरंगजेब, अकबर बीरबल की कहानी? नहीं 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 नहीं, बिल्कुल नहीं। classification की कहानी, चलो पढ़ें। एरिस्टोटल बाबा आ गए। कौन है ये सर? सर कौन है? एरिस्टोटल, फादर ऑफ बायोलॉजी जो हम पढ़ रहे हैं उसके पिताजी हैं ये। और जुआलॉजी किसके पिताजी हैं? दो बच्चे नहीं, एक बड़ा बच्चा बायोलॉजी, और बायोलॉजी से बायोलॉजी में दोनों है ना, बॉटनी जुलॉजी। बड़ा बेटा बायोलॉजी, छोटा बेटा जुलॉजी। हाँ, father of biology and father of zoology याद रखना है, बिल्कुल नहीं भूलना है इसको। आगे बढ़ो। एरिस्टोटल जो है उन्होंने classification क्या दिया? मस्त classification था ना कि लाल खून है, ये लाल खून नहीं है, red blood present, red blood absent. Absent किसमें होता है? Red blood, red blood. एक ऐसे जीव का नाम बताओ जिसमें जिसका खून लाल नहीं है। एनिमल kingdom में पढ़ना है। इंसेक्ट्स, कॉकरोच। हाँ आगे पढ़ेंगे हम एक दिन, एक दिन पढ़ेंगे, एक दिन। इन्होंने ये तो बता दिया कि एनिमल लाल खून वाले और बिना लाल खून वाले, सफेद वाले। अब देखो इन्होंने प्लांट का भी classification किया, एकदम मस्त मस्त classification करते थे ये। बोलते थे पेड़ बड़ा है कि छोटा है कि दोनों के बीच का है, यानी कि सबसे बड़े ट्रीज, सबसे बड़े ट्रीज और सबसे छोटे हर्ब्स, और दोनों के बीच की हाइट श्रब। तो based on simple morphological characters plant classification, ये बहुत अच्छे थे, बढ़िया सिंपल से classification दिया इन्होंने। हम्म ट्रीज जो होते हैं और श्रब्स, इन दोनों की जो स्टेम होती है जानते हो, वुडी स्टेम होती है, लकड़ी वाली, और हर्ब्स की green, non woody and flexible, flexible stem. हाँ, so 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 tree, shrubs, herbs, plant को क्लासिफाई किया। एनिमल को क्या बोला? रेड ब्लड प्रेजेंट और एब्सेंट। आगे बढ़ो, एरिस्टोटल बाबा हो गए, थियोफ्रेस्टस बाबा को देखा जाए, लेकिन उसके पहले क्या याद रखोगे? We aim, we work hard and we conquer. Theophrastus बाबा को देखो, ये कौन है? ये बॉटनी के पिताजी हैं। किसके पिताजी हैं? इनके लड़के का नाम, लड़का लड़की जो भी है, क्या नाम है? बॉटनी। और father of ancient plant taxonomy, father of ancient यानी पुराना प्लांट टेक्सोनॉमी। ये शब्द जो एंशियंट लगा है ना, इसको अभी नोटिस करना, ध्यान देना, क्योंकि आगे फादर ऑफ प्लांट टेक्सोनॉमी आने वाले हैं। ये किसके पिताजी हैं? पुरानी प्लांट टेक्सोनॉमी के। ये पुराने वाले हैं ना, एंशियंट प्लांट टेक्सोनॉमी, मस्त दिख रहे हैं, मूर्ति बनी है इनकी। ये हैं बॉटनी के पिताजी। किसके पिताजी? बॉटनी, दो बच्चे, एक बॉटनी और एक एंशियंट प्लांट टेक्सोनॉमी। आगे बढ़े बच्चा पार्टी, देखो बच्चा पार्टी क्या है ये, इन्होंने इनका जो classification सिस्टम था थियोफ्रेस्टस बाबा, हाँ, उनका था artificial सिस्टम। मैंने artificial सिस्टम में बताया था ना कि अरिस्टोटल जी जो थे उनका भी क्रॉस करो artificial है, थियोफ्रेस्टस जी का भी क्रॉस कर दो artificial है। इन्होंने कौन से शब्द दिए? एनुअल, बाइनियल, पेरिनियल। अगर कोई पेड़ एक सीजन के लिए उगे तो एनुअल बोलते हैं, दो सीजन के लिए उगे तो बाइनियल, और कई साल तक उसका जीवन हो तो पेरिनियल। ये शब्द भी हम जहां आने चाहिए वहां देखेंगे, यहाँ नहीं, यहाँ आगे बढ़ो, यहाँ से अब थियोफ्रेस्टस, थियोफ्रेस्टस और क्या किया इन्होंने? एनुअल, बाइनियल, पेरिनियल शब्द तो दे दिया, अच्छी बात है। एंशिएंट प्लांट टैक्सोनॉमी के पिताजी हैं, ये भी अच्छी बात है। बॉटनी के पिताजी हैं, ये और भी अच्छी बात है। लेकिन हम तो classification पढ़ रहे हैं यार, तो प्लांट का भी classification देखना है। बॉटनी के पिताजी थे तो प्लांट का classification करेंगे, है ना। और ब्ले उन्होंने बोल, इन्होंने भी ऐसे ही बोला कि growth habit, actually growth habit जो शब्द है इसका मतलब है, हैबिट शब्द का बॉटनी में क्या मतलब है? बॉटनी में मतलब है कि वो पेड़ की उगने की आदत कितनी लंबी है, उसकी क्या ये आदत है कि वो एकदम लंबा उगे, ट्री बने, या फिर उसकी ये आदत है कि एकदम छोटा हो, हर्ब हो, या फिर उन दोनों के बीच का हो, श्रब हो, यानी ट्री से थोड़ा सा छोटा और श्रब से भी थोड़ा सा छोटा है लेकिन हर्ब से बड़ा है, तो उसको बोलते हैं अंडर श्रब। ठीक है। ह्यूमन में हैबिट वर्ड का क्या मतलब होता है? एनिमल्स में आदत, इसकी ये आदत है, उसकी वो आदत है, बोलते हैं ना। तो पेड़ की क्या आदत है? लंबा उगने की, छोटा उगने की, हाँ बीच में उगने की। इन्होंने बोला थियोफ्रेस्टस बॉटनी के पिताजी क्या बोले? बॉटनी के पिताजी बोले कि प्लांट को कैसे क्लासिफाई करोगे? Tree, shrub, under shrub, herb. बढ़ो आगे, कौन आ गए? ये देखो, ये वो महान आत्मा है जिन्होंने अपना नाम ही लैटिन में रख दिया। इतना मगन हो गए ये लैटिन में। कौन है ये? ये कौन है? कौन है? हाँ, ये है कैरोलस लिनियस। कैरोलस लिनियस बाबा। ये जो बाबा थे इनका असली नाम पता है क्या है? क्या था? कार्ल लिन। लेकिन ये इतना लैटिन पढ़ते थे कि इन्होंने कैरोलस लिनियस ही रख दिया। अगर मैं अपना नाम रख दूं अनुराधियस पाठाकियस, हैं, कैसा लगेगा? नहीं रखना मुझे, मेरे पापा ने बहुत अच्छा नाम रखा है मेरे लिए, जो भी है। ये इन्हीं को अपना नाम बदलने दो, कैरोलस लिनियस, ठीक है। फादर ऑफ टैक्सोनॉमी, टैक्सोनॉमी के पप्पा हैं ये, पप्पा। तीन बच्चे थे इनके, taxonomy, plant taxonomy, animal taxonomy.
और एंशिएंट प्लांट टेक्सोनॉमी के पापा कौन थे? जल्दी सोचो कौन थे? थियोफ्रेस्टस। हम्म, और प्लांट टेक्सोनॉमी के पापा कैरोलस लिनियस। तो कैरोलस लिनियस के तीन बच्चे, father of taxonomy, father of plant taxonomy, father of animal taxonomy. आगे बढ़ो, कैरोलस लिनियस ने twokingdomclassification दिया, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, पांच दस स्टार लगा दो यहाँ पे। कितने स्टार? दस पंद्रह लगाने वाले हो क्या? Carolus Linnaeus twokingdomclassification, और ये भी था artificial सिस्टम। क्रॉस करो, फेल है ये। कैसा सिस्टम है? फेल हो गया, artificial system. Also known as sexual classification because mainly based on sex organs, whether it's plant, animal, जो भी है, ठीक है। तो सेक्सुअल क्लासिफिकेशन, इन्होंने मोटा मोटा दो दो kingdom बोले, एक प्लांट kingdom और एक एनिमल kingdom. कैरोलस लिनियस, इन्होंने कौन से kingdom बोले हैं? दो, plant kingdom and animal kingdom. Plant के सेक्स ऑर्गन्स अलग, एनिमल्स के अलग, ठीक है। कौन सा क्लासिफिकेशन है ये? Sexual classification. Carolus Linnaeus two kingdom classification, plant kingdom, animal kingdom. अब ये जो एनिमल kingdom ठीक है जैसा था था, प्लांट kingdom को क्या किया इन्होंने? चौबीस क्लासेस में बांट दिया, इसको चौबीस ग्रुप बनाए। किसके बेसिस पे? किसका स्टेमन यानी डैडी पार्ट कैसा और किसका कार्पेल यानी मम्मी पार्ट कैसा, यानी मेल और female part, stamen and carpel, इसके बेसिस पे चौबीस क्लासेस में डिवाइड किया। किसको? प्लांट kingdom को। आगे बढ़ो, क्या इनके क्या क्या ड्रॉबैक्स थे, क्यों इस सिस्टम को बोला क्रॉस, फेल है ये, क्यों बोला? Because because it did not distinguish between eukaryotes and prokaryotes. ये शब्द क्या है अभी बताते हैं। इन्होंने बोला, इन, इन्होंने क्या बोला कि सब एक ग्रुप में मिला दो, खिचड़ी पका दी इन्होंने। किसकी खिचड़ी पकाई? यूकैरियोट प्रोकैरियोट की, और यूनिसेलुलर मल्टीसेलुलर की, यूनिसेलुलर मल्टीसेलुलर की भी खिचड़ी बनाई, और फोटोसिंथेटिक नॉन फोटोसिंथेटिक की भी खिचड़ी बनाई। अब देखो खिचड़ी में क्या क्या था? Eukaryote prokaryote, multicellular unicellular, photosynthetic non photosynthetic. अब सबका मतलब समझाते हैं। सबसे पहले आसान वाला देखो, फोटोसिंथेटिक मतलब जो अपना खाना फोटोसिंथेसिस से खुद बनाएगा, नॉन फोटोसिंथेटिक जो अपना फोटोसिंथेसिस नहीं कर सकता, खाना उसको दूसरे से चाहिए। जैसे कि प्लांट्स फोटोसिंथेसिस करते हैं, है ना, और बाकी लोग करते हैं कि नहीं करते हैं? अभी आगे देखेंगे और कौन कौन करता है। देखो यहाँ ग्रीन एल्गी लिखा है, ग्रीन एल्गी फोटोसिंथेसिस करते हैं, ये एक एग्जाम्पल दिया हुआ है। और नॉन फोटोसिंथेटिक जैसे कि फंजाई, ये एक एग्जाम्पल है। इनको एक ग्रुप में डाल दिया, खिचड़ी बना दी। यूनिसेलुलर मल्टीसेलुलर, बैक्टीरिया एक सेल वाला होता है, है ना, और कुछ और भी ऑर्गेनिज्म हैं, कुछ ऐसे एल्गी हैं जो एक सेल वाले हैं। सबको एक ग्रुप में डाल दिया, किसके साथ? मल्टी सेलुलर के साथ, खिचड़ी बना दी। फिर मल्टी सेलुलर क्या है? जिसका शरीर एक सेल से ज्यादा का बना है वो है मल्टी सेलुलर। यूकैरियोट प्रोकैरियोट की खिचड़ी बनाई, क्या है यूकैरियोट और क्या है प्रोकैरियोट? इसके लिए एक सेल बनाओ। Cell is the basic unit, है ना, ऑफ लाइफ। एक ऑर्गेनिज्म का शरीर सेल जोड़ जोड़ के बना है, जैसे घर ईंट जोड़ जोड़ के बना है, एक ऑर्गेनिज्म की बॉडी सेल जोड़ जोड़ के बनी है। उस सेल के अंदर है न्यूक्लियस, जिसके अंदर है डीएनए, जो एक वंश से दूसरे वंश में जाएगा। ये क्या है? न्यूक्लियस। इस न्यूक्लियस के बाहर अगर कवरिंग है कोई, तो वो क्या हो गया? Eukaryotic cell. और अगर हमने इस कवरिंग को हटा दिया तो वो कैसा सेल हो गया? Prokaryotic cell. A cell with a nucleus having nuclear membrane around it is eukaryotic and a cell without nuclear membrane prokaryotic cell. आगे बढ़ो, क्या आगे बढ़ना है? देखो इन्होंने क्या क्या खिचड़ी पकाई उसका एग्जाम्पल है। इन्होंने दो kingdom बनाए थे, plant kingdom, animal kingdom. Plant kingdom में किसको झोंक के रख दिया, किसकी किसकी खिचड़ी बनाई। पहली बात तो ये बोला कि प्लांट kingdom जो है उसमें वो लोग आएंगे जिनके पास सेल वॉल है। किसके पास है सेल वॉल? सबको घुसा दो इसमें। बैक्टीरिया, बैक्टीरिया एक सेल वाला होता है, उसको घुसा दिया। साइनोबैक्टीरिया, वो तो बैक्टीरिया ही होता है, हम्म, उसको रखा। ब्लू ग्रीन एल्गी बोलते हैं साइनोबैक्टीरिया को कॉमनली, ठीक है। ये वो बैक्टीरिया है जो फोटोसिंथेसिस कर सकता है। हम्म, फंजाई है, फंगस, मशरूम खाते हैं अपन, उसको भी प्लांट बना दिया इन्होंने। फिर मॉस, मॉस हम kingdom Plantae में पढ़ने वाले हैं। क्या पढ़ेंगे? मॉसेस पढ़ेंगे, liverworts and mosses, bryophytes में आएगा, पढ़ेंगे, don't worry. Ferns, ferns pteridophytes में आते हैं। ये दोनों प्लांट kingdom के ही सदस्य हैं आज की डेट में भी। फंगस आज एक अलग kingdom बन चुका है।
बैक्टीरिया अलग kingdom बन चुका है आज की डेट में। ये जिम्नोस्पर्म्स एंजियोस्पर्म्स प्लांट हैं, ये लोग प्लांट kingdom में आते हैं। ये फंगस का अलग kingdom, बैक्टीरिया साइनोबैक्टीरिया का आज की डेट में अलग kingdom है मोनेरा। पर इन्होंने क्या किया, सबकी खिचड़ी बनाई, बोला सब लोग तुम लोग एक ही जगह जाओ। ऐसे होता है ना, सब्जी बनाई मिक्स्ड वेज, ये मिक्स्ड वेज बना दी इन्होंने kingdom प्लांटी में, सेल वॉल प्रेजेंट है। देखो क्या गड़बड़ हो गया इससे। बैक्टीरिया और साइनोबैक्टीरिया प्रोकैरियोट्स हैं। आप लोग को पता है केवल बैक्टीरिया जो हैं वही लोग क्या हैं, cyanobacteria is also a bacteria, cyanobacteria is also a bacteria, ठीक है। फोटोसिंथेटिक बैक्टीरिया है ये, कैसा बैक्टीरिया, फोटोसिंथेटिक बैक्टीरिया, ये फोटोसिंथेसिस करता है, ठीक है। आ, केवल बैक्टीरिया ही प्रोकैरियोटिक है, यानी उसका न्यूक्लियस जो है उसके बाहर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन नहीं है। बाकी जितने जीव हैं धरती पे सब यूकैरियोटिक है। लेकिन इन्होंने क्या किया, यूकैरियोटिक जो थे बाकी लोग उसके साथ प्रोकैरियोटिक की खिचड़ी बनाई है ना, अदर्स आर यूकैरियोटिक। आगे बढ़ो, इसमें और भी देखते हैं नेक्स्ट स्लाइड में एक चीज, यूनिसेलुलर एल्गी। यूनिसेलुलर यानी एक सेल वाले एल्गी, एल्गी फोटोसिंथेसिस करते हैं, वो सेल हैं, ठीक है, और पानी में रहने वाले प्लांट्स हैं ये एल्गी। हम लोग प्लांट kingdom में पढ़ेंगे। अभी यूनिसेलुलर एल्गी क्या है, ये देखो Chlamydomonas स्पाइरोगैरा, इनको एल्गी के अंडर में रखा इन्होंने। और एल्गी ग्रुप जो होता है उसमें यूनिसेलुलर और मल्टीसेलुलर दोनों ऑर्गेनिज्म हैं। एल्गी में क्या होता है, यूनिस एक सेल वाले भी ऑर्गेनिज्म आते हैं, कई सेल वाले भी ऑर्गेनिज्म आते हैं। इन्होंने बोला कि ये जो एक सेल वाले हैं Chlamydomonas एंड स्पाइरोगायरा, ये एल्गी के अंडर में आएंगे। किसके अंडर में आएंगे? एल्गी के अंडर में। क्या आप जानते हो कि Chlamydomonas और स्पाइरोगायरा आज की डेट में किस kingdom के अंदर हैं? अभी आगे पढ़ेंगे। Placed both fungi and green plants in kingdom Plantae. अब बताओ कितना बड़ा अंतर है, है ना, खतरनाक लोचा कर दिया इन्होंने। ग्रीन प्लांट खाना बनाते हैं और फंगस खाना नहीं बनाते अपना, सड़ी गली चीजें खाते हैं। जो सड़ी गली चीजें खाए वो सेप्रोफिटिक होता है, या फिर किसी की बॉडी में रहकर उसका खून चूस चूस के जिए हैं, दूसरे के ऊपर आश्रित हो, पैरासिटिक, ऐसे होते हैं ये फंगस। या तो सड़ा गला खाते हैं या फिर दूसरे की बॉडी में रह के उससे न्यूट्रिशन लेते हैं। तो ये हो गए हेटेरोट्रॉफिक, दूसरों से दूसरों को लेके खाने वाले, और ऑटोट्रॉफिक ग्रीन प्लांट्स, दोनों को kingdom प्लांटी में डाल दिया, गलत हो गया ना। और यूकैरियोट प्रोकैरियोट को भी डाला था, ठीक है। यूकैरियोट यानी कि यूकैरियोट यानी कि बाकी सब जीव, और प्रोकैरियोट यानी कि बैक्टीरिया, सबको खिचड़ी पकाई। एक सेल वाली एल्गी और कई सेल वाली एल्गी, हाँ, सबको खिचड़ी पका दी इन्होंने। फिर क्या हुआ, और देखो कुछ ऑर्गेनिज्म तो ऐसे हैं जो किसी के किसी भी कैटेगरी में नहीं आ रहे हैं, ना प्लांट में ना एनिमल में, तो पूरा ही एकदम जबरदस्त लोचा हो गया। तो ये सिस्टम हो गया फेल। आगे बढ़े, टू kingdom हो गया, Three kingdom देखेंगे। Three kingdom classification देखने के पहले मोटो याद रखो अपना, क्या है? We aim, we work hard and we conquer. Three kingdom classification पढ़ो बच्चा लोग, किसने दिया है ये classification? Ernst Haeckel. Ernst Haeckel एक बाबा थे Ernst Mayer, क्या ये नाम याद है? एनसीईआरटी ट्वेल्थ के पहले पेज पे दिया है जब पहला चैप्टर शुरू हो रहा है, ट्वेल्थ नहीं सॉरी इलेवेंथ। ये कौन है? डार्विन ऑफ ट्वेंटियथ सेंचुरी, बीसवीं शताब्दी के डार्विन। इवोल्यूशन रेवोल्यूशन बहुत चीजें काम की, एनसीईआरटी में देखना, एनसीईआरटी की पूजा करना, हाँ एनसीईआरटी से सब कुछ आएगा NEET में। सौ बार पढ़ो एनसीईआरटी को, एकदम रट डालो एनसीईआरटी को, पूरे फुल नंबर लाने, एम्स जाना है ना सबको, अच्छे से पढ़ो एनसीईआरटी को, एकदम चाट डालो पूरा, जीभ से लेके नहीं चाटना है, दिमाग में घुसाना है। Three kingdom किसने दिया? Ernst Haeckel. कौन से हैं ये Three kingdom? इन्होंने kingdom Protista ऐड किया। अगर कोई पूछे कि Ernst Haeckel ने कौन सा kingdom जोड़ा, तो Protista जोड़ा, जिसके अंदर इन्होंने एक सेल वाले ऑर्गेनिज्म भर दिए। जो लोग भी एक सेल वाले थे, बैक्टीरिया और जो भी एक सेल वाले एल्गी वेल्गी रहे होंगे, एक सेल के ऑर्गेनिज्म को Protista में डाला। और जो मल्टी सेलुलर थे उनको, जो खाना बना रहे हैं Plantae हो गए, जो नहीं बना रहे Animalia हो गए, उन्होंने बोला कि एक सेल वाले को इसमें रखो, बाकी मल्टी सेलर में, मल्टी सेलर को डिवाइड कर दिया Plantae और Animalia में। आगे बढ़ा जाए, अगला देखते हैं 4 kingdom. 4 kingdom पढ़ने के पहले फिर क्या याद रखना है? We aim, we work hard and we conquer. अब वर्क हार्ड करो। 4 kingdom classification किसने दिया? Copeland. Copeland, स्विट्जरलैंड नहीं, Copeland. हाँ, आइसलैंड नहीं, Copeland. घूमने गए हो कहीं? जाना घूमने, पढ़ लो, कमा लो खुद से, मम्मी डैडी के पैसे से नहीं, खुद के पैसे से जाना है घूमने जाना। इन्होंने कौन सा kingdom जोड़ा बच्चा लोग? मोनेरा जोड़ा बेटा इन्होंने, मोनेरा। मोनेरा के अंदर प्रोकैरियोट्स को भर दिया इन्होंने। सब कोई अपना बेहतर करने की कोशिश कर रहा है। Ernst Haeckel बोले कि हम यूनिसेलुलर वाली समस्या को सुलझा देते हैं, मल्टी सेलुलर यूनिसेलुलर के। फिर ये बोले अब दूसरा तो प्रॉब्लम बचा है ना, प्रोकैरियोट यूकैरियोट की जो खिचड़ी पकी थी, अब हमें उसको भी तो ठीक करना पड़ेगा। तो इन्होंने बोला एक kingdom मोनेरा है जिसमें सब प्रोकैरियोट्स हैं। फिर इन्होंने कितने kingdom दिए? चार, मोनेरा, Protista, Plantae, Animalia. इनका कौन सा देन है? मोनेरा।
मोनेरा। आगे बढ़ो। Five kingdom classification, it was proposed by R H Whittaker. It is सौ टक्का इंपॉर्टेंट। कितना टक्का? सौ टक्का। हाँ, दो चार टका नहीं है, सौ टक्का इंपॉर्टेंट है। R H Whittaker, R H Whittaker ये 1969 में दिया। हाँ, जब ये चैप्टर शुरू किया मैंने तो शुरू में ही बता दिया था कि पांच kingdom कौन से हैं। अब हम जानेंगे कि कौन से हैं। Monera, Protista, Plantae, Fungi, Animalia. क्या है ये? मोनेरा के अंदर सारे बैक्टीरिया आएंगे, इसका एकमात्र सदस्य बैक्टीरिया लोग हैं। Protista के अंदर बहुत सारे लोग आएंगे, कौन कौन? क्राइसोफाइट्स हो गए, डाइनोफ्लैजिलेट्स हो गए, यूग्लिनॉइड्स हो गए, स्लाइम मोल्ड्स हो गए और प्रोटोजोअन प्रोटिस्ट हो गए। ये नाम सुन के घबराओ मत, kingdom Protista के अंदर हम सब पढ़ेंगे और उसके वीडियोस मैं डालूंगी। बच्चे लोग की मेहनत सफल होनी चाहिए, उनकी हेल्प करनी है ना, I will help you. Protista, Monera, ये लोग हो गए। प्लांटी, प्लांट आ गए इसमें, एल्गी वेल्गी भी आएंगे, हम्म, लिवरवर्ट मॉस लोग भी आएंगे, जिम्नोस्पर्म, एंजियोस्पर्म। अब ये नाम सुन के घबराओ मत, फर्न वर्न भी आएंगे। kingdom प्लांटी में पढ़ेंगे ये सब, जो अपना खाना खुद बनाते हैं, ये वो हैं जो अपना खाना खुद बनाते हैं। हाँ, सेल्फ डिपेंडेंट, दूसरों पर आश्रित नहीं होना है, अपना काम स्वयं करो, अपना काम स्वयं करो। तो ये वही कर रहे हैं। फंजाई, मशरूम का परिवार है ये। हाँ, और एनिमेलिया, जीव जंतु में जो जानवर खानदान है ये एनिमल खानदान, हम लोग इसी खानदान के हैं। इसमें बहुत सारे फाइलम पढ़ने वाले हैं हम, ये फाइलम, वो फाइलम, केचुआ खानदान, तितली खानदान, मछली खानदान, सब पढ़ेंगे। चिड़िया खानदान, बहुत सारे खानदान पढ़ने हैं। kingdom एनिमेलिया में पढ़ेंगे। पांच kingdom कौन से हैं? Monera, Protista, Fungi, Plantae, Animalia. Fungi जोड़ दिया गया क्या? फंजाई कहाँ था पहले? नहीं था ना। फंजाई आ गया, फंजाई आ गया। कौन लाया? ये लाए विटेकर साहब। कौन लाए? विटेकर साहब। Copeland क्या लेके आए थे? मोनेरा। Ernst Haeckel क्या लाए थे? Protista. हम्म, फंजाई कौन लाया? विटेकर साहब। और ये दोनों तो पहले ही ले आए थे, कैरोलस लिनियस जी।
अब बढ़े आगे, किस आधार पे आज के पांच kingdom बने हैं? Cell structure and nature of cell wall. Cell की दीवार किस चीज की बनी है? एक सेल का जो दीवार है, जैसे हमारे घर में खाली कमरा है ना, बहुत सारा सामान है और बाहर दीवार है, ईटा वीटा की बनी है, तो एक सेल जो है उसके अंदर बहुत सारा सामान रखा है। जैसे हमारे घर में कमरे में table, chair, fridge, TV, AC, कपड़े वपड़े बहुत कुछ रहता है ना, और हम भी रहते हैं। तो एक सेल को घर मानो और उसके बाहर है दीवार, कई लेयर की, हाँ एक लेयर की। सेल पढ़ेंगे हम लोग सेल वाले यूनिट में। Nature of cell wall and cell का स्ट्रक्चर, उस सेल के अंदर क्या क्या है, टेबल, चेयर, ये सब नहीं, Golgi Golgi apparatus, endoplasmic reticulum और न्यूक्लियस, राइबोसोम, बहुत कुछ होता है। पढ़ेंगे कहाँ? सेल वाले यूनिट में, थर्ड यूनिट इलेवेंथ में। तो सेल के अंदर क्या है और उसकी दीवार किस चीज की बनी है, वही हो गया cell structure, nature of cell wall. Body organisation, यानी कोई जीव है तो उसकी बॉडी कैसे ऑर्गेनाइज्ड है, वो एक सेल की है या फिर कई सारे सेल मिलके एक टिश्यू बना दे रहे हैं उसकी बनी है, या फिर या फिर बहुत सारे टिश्यू मिलकर एक जैसा टिश्यू जो है वो मिलकर क्या बनाता है, ऑर्गन, ऑर्गन की बनी है, या फिर बहुत सारे ऑर्गन मिलके ऑर्गन सिस्टम बना दे रहे हैं उसकी बनी है। फॉर एग्जाम्पल जो सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन होता है वो स्पंजेस में पाया जाता है, अगर एनिमल kingdom की बात करो तो। और हमारे अंदर क्या है, ह्यूमन में ऑर्गन सिस्टम लेवल। एक बैक्टीरिया को ले लो, वो एक सेल का बना है, यूनिसेलुलर। तो ऐसे ही यार किसका बना है body, cell, tissue, organ, organ system, फलाना ढिकाना, हाँ, तो उसको बोलेंगे body organisation. Mode of nutrition, खुद का खाना बना रहा है खुद से, या फिर कुछ कचड़ा कूड़ा सड़ा गला खा रहा है, या फिर दूसरे की बॉडी में घुस के उसका खून चूस रहा है, यही सब चीजें हैं। कैसे वो खाना खा रहा है, mode of nutrition. Method of reproduction, sexual reproduction है, असेक्सुअल रिप्रोडक्शन है। जैसे बैक्टीरिया में ज्यादातर क्या होता है, असेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है, हालांकि बैक्टीरिया में रेयरली सेक्सुअल रिप्रोडक्शन का एक प्रिमिटिव फॉर्म भी होता है। पढ़ेंगे कब? बैक्टीरिया जब पढ़ेंगे। अभी देखो कैसे कौन सा ऑर्गेनिज्म रिप्रोड्यूस कर रहा है, मेथड ऑफ रिप्रोडक्शन, ठीक है। phylogenetic रिलेशनशिप, यानी ऑर्गेनिजम्स के बीच में क्या रिलेशन है, क्या संबंध है, इवोल्यूशन के समय में क्या संबंध थे, क्या ये दो ऑर्गेनिज्म एक साथ इवॉल्व हुए, जैसे कि हम लोग और बंदर लोग, हमारे पूर्वज एक थे, ठीक है। कौन थे हमारे पूर्वज? ड्रायोपिथिकस। पढ़ेंगे एवोल्यूशन चैप्टर में ट्वेल्थ क्लास में। आगे बढ़ो तो अच्छा, फिर से एक बार रिवाइज कर लो। Cell structure and nature of cell wall, body organisation, mode of nutrition, methods of reproduction and phylogenetic relationships. अब आगे बढ़ो।
ये देखो कि हमने बताया था कि जो सेल है उसकी वॉल देखेंगे, वो सेल कैसा है, वो सेल प्रोकैरियोटिक है कि यूकैरियोटिक। मोनेरा बस प्रोकैरियोट्स है, यानी केवल यही है जिसके न्यूक्लियस के बाहर कोई न्यूक्लियर मेम्ब्रेन नहीं है। बाकी जितने लोग हैं सब क्या हो गए, यूकैरियोटिक हो गया। सेल वॉल पे आओ, जो बैक्टीरिया लोग होते हैं, यानी kingdom मोनेरा का एक ही सदस्य है बैक्टीरिया, वही अलग अलग डिजाइन के हैं। आ, इसमें क्या होगा, सेल वॉल प्रेजेंट होती है और किसकी बनी है, नॉन सेलुलोजिक, सेलुलोज की नहीं है। Polysaccharides and amino acids, NAG NAM और ये सब हम पढ़ेंगे कब, kingdom मोनेरा में क्या है कैसा है, ये याद रखो, polysaccharides and amino acid. Kingdom Protista, इसमें किसकी बनी है, इसमें पहली बात तो कुछ में सेल वॉल होती है और कुछ में नहीं होती है। अगर है तो या तो वो सेलुलोज की बनी है या सिलिका की बनी है। किसमें सेलुलोज किसमें सिलिका, पढ़ना है तो Protista पढ़ेंगे तब देखेंगे। फंजाई, फंजाई में प्रेजेंट है सेल वॉल, किसकी बनी है, chitin, very very important, chitinous cell wall is found in, सौ टका इंपॉर्टेंट, कितना टका, सौ टका इंपॉर्टेंट। फंजाई काइटिनस सौ टका इंपॉर्टेंट। नॉन सेलुलोजिक, सेलुलोज नहीं, काइटिन, काइटिन पे टिक मारो, सेलुलोज को क्रॉस करो। प्लांटी, प्लांटी में सेल वॉल होती है, बिल्कुल होती है, सेल वॉल प्लांट्स में होती ही है और ये बनती है सेलुलोज की। किसकी बनती है, सेलुलोज की। हाँ, और एनिमल्स अपने अंदर नहीं है सेल वॉल, अपने अंदर सेल वॉल नहीं है, नहीं, ठीक है। बढ़ा जाए आगे और वीडियो में देख देख के फिर रिवाइज करते रहना बैठ के। बच्चे हो क्यूट क्यूट वाले, बच्चे बदमाश और क्यूट दो तरीके के होते हैं, दो तरीके के, जो फेसबुक चलाए और नहीं चलाए, जो मोबाइल चलाए और नहीं चलाए। ठीक है, आगे बढ़ो। बॉडी ऑर्गेनाइजेशन मोनेरा में किसका है, अभी मैंने बोला था सेल का। Protista में एक सेल वाले, ये जो मोनेरा एंड Protista हैं यूनिसेलुलर, फंजाई मल्टीसेलुलर और लूज टिश्यू, या तो बहुत सारे सेल्स का है, और कैसे है सेल्स के समूह को क्या बोलेंगे, टिश्यू, लूज टिश्यू है। और प्लांटी टिश्यू या ऑर्गन, या तो किसी कोई कोई में टिश्यू, कोई कोई में ऑर्गन। हम्म, क्या है ये, एनिमेलिया, एनिमेलिया में टिश्यू लेवल भी होता है, किसी में ऑर्गन, ऑर्गन सिस्टम, किसमें टिश्यू किसमें ऑर्गन। पढ़ना है तो जानना पड़ेगा।
और कहाँ जानेंगे? एनिमल kingdom में। कहाँ जानेंगे? एनिमल kingdom में। वहां देखेंगे कि किसमें टिश्यू था, किसमें ऑर्गन था। आगे बढ़ो, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन एब्सेंट है, किसमें एब्सेंट है? मोनेरा में, और बाकी सब में प्रेजेंट है। क्यों? कि मैंने बताया था कि जो प्रोकैरियोट होते हैं वो होते ही वो हैं जिनके न्यूक्लियस के बाहर कोई मेम्ब्रेन नहीं है, ठीक है, नहीं है। और बाकी जो प्रोकैरियोट्स को छोड़ दो तो यूकैरियोट्स में न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है। हो गया, कितना सिंपल है ये। और सिंपल चीज देखो, खाते कैसे हैं, क्या खाते हैं ये लोग। सबसे पहले बैक्टीरिया की बात करो। कुछ बैक्टीरिया ऐसे हैं जो अपना खाना खुद बनाते हैं। जो खाना खुद बनाते हैं उसमें भी पहली बात तो जो खाना खुद बना रहे हैं उसको ऑटोट्रॉफिक बोलेंगे। कुछ होते हैं कीमोसिंथेटिक और कुछ होते हैं फोटोसिंथेटिक। क्या कह दिया ये कीमोसिंथेटिक? कीमोसिंथेटिक दो शब्द लिखे जाए और दूसरा लिखो फोटोसिंथेटिक। फोटोसिंथेटिक हम जानते हैं कि सूरज की रोशनी से जो ऊर्जा यानी एनर्जी, ताकत मिलती है, उससे खाना बनाते हैं। हाँ, और कीमोसिंथेटिक केमिकल्स की एनर्जी से खाना बनाएंगे, जैसे कि hydrogen sulphide, hydrogen sulphide, hydrogen sulphide, hydrogen. तो केमिकल से एनर्जी लेंगे और उससे बनाएंगे खाना, वो हो गए कीमोसिंथेटिक। एग्जाम्पल बताऊं, पर्पल सल्फर बैक्टीरिया। और फोटोसिंथेटिक का एग्जाम्पल बताऊं, photosynthetic cyanobacteria, blue green algae, blue green algae वो बैक्टीरिया है, bacteria, photosynthetic bacteria, blue green algae, blue green algae, BGA। ठीक है, ये तो हो गए ऑटोट्रॉफिक वाले बैक्टीरिया। हिट्रोट्रॉफिक जो खाना नहीं बनाते, हिट्रो दूसरे से मांगते हैं, दो मुझे। ट्रॉफिक शब्द का मतलब न्यूट्रिशन होता है, दूसरे से मांग मांग के अपना न्यूट्रिशन ले रहे हैं, या तो वो कचरा खा रहे हैं, सड़ा गला सामान, dead and decaying organic matter, dead and decaying organic matter जो खाता है उसको क्या बोलते हैं? उसको बोलते हैं सेप्रोट्रॉफिक, जो dead and decaying organic matter खाता है। और जो पैरासिटिक होते हैं वो किसी की बॉडी में घुसेंगे और मस्त अपना उससे न्यूट्रिशन लेते रहेंगे, और जिसकी बॉडी में घुसेंगे उसको कोई फायदा नहीं होगा, उसको नुकसान ही पहुंचाएंगे। जैसे कि अपनी बॉडी में कितने बैक्टीरिया घुसते हैं, है ना, और कितनी सारी बीमारियां करते हैं, वो लोग पैरासिटिक हो गए। जब कोई जीव मरता है, जैसे मान लो हम ही मर गए, हमें तो जला दिया जाता है आज के ज़माने में, लेकिन जब कुदरत प्रकृति ने हमें जलाने के लिए नहीं बनाया था, प्रकृति ने बोला था ये इंसान मरेगा और इसकी बॉडी को फंगस और बैक्टीरिया खाएंगे और खा खा के ख़त्म कर देंगे, फिर वो चीज़ धरती में मिल जाएगी। कहाँ मिल जाएगी? धरती में। और फिर वहाँ से नया पौधा या फिर जो भी ये सब उगेंगे और उस पौधे को पका करके फिर हम लोग खाएंगे, और वो जो ऑर्गेन न्यूट्रिएंट्स थे, है ना, वो फिर हमारी बॉडी में जाएंगे। इसीलिए लोग बोलते हैं ना, धरती मिट्टी से आए हो मिट्टी में ही मिल जाना है, मिट्टी से आए थे मिट्टी में मिल जाएंगे। एकदम सही बोला है। ठीक है, बैक्टीरिया की कहानी खत्म। Protista को देखो, कुछ मेंबर अपना खाना बनाते हैं, ऑटोट्रॉफिक होते हैं, जैसे कि यूग्लिना, जैसे कि यूग्लिना, एंड हेटेरोट्रॉफिक जैसे कि अमीबा। ये बैक्टीरिया बैक्टीरिया को खाता है, पता है अमीबा क्या खाता है? बैक्टीरिया वगैरह खा लेता है और दूसरे अपने से छोटे प्रोटिस्ट को भी खा जाता है। बड़ी मछली छोटी मछली को निगलती है, पर यहाँ Protista की बात हो रही है। फंगस, फंगस सड़ा गला खाने वाले, हेटेरोट्रॉफिक या फिर पैरासिटिक, किसी की बॉडी में घुसेंगे, उसका मस्त खाएंगे पिएंगे, उसको पहुंचाएंगे नुकसान। जैसे कि दाद होता है ना, रिंगवर्म, वो फंगल पैरासिटिक इन्फेक्शन है। ठीक है, डन। मशरूम कहाँ उगता है? लकड़ी वकड़ी सड़ती रहती है वहां उगता है। घर में देखोगे टमाटर सड़ रहा है, कोई सब्जी सड़ जाए तो फंगस लग जाता है, ब्रेड में लग जाता है। वो लोग सेप्रोफिटिक हैं। और खुद को देखो, इंसान देखता है ना कई लोग को, हाँ यार इसको दाद हो गया, रिंगवॉर्म बेचारे को ट्रीटमेंट कराना पड़ेगा, तो वो पैरासाइट है। आगे बढ़ो, पेड़ फोटोसिंथेसिस करते हैं, जानवर दूसरे का खाना बनाया वो खाते हैं। जैसे कि ह्यूमन होलोजोइक, पूरा अपने अंदर निकल लिया खाना, पचा दिया हम लोग। सेप्रोफिटिक कौन है सेप्रोफिटिक? अरे मक्खी वक्खी होती है ना, सड़ी गली चीजों को खाती है मक्खी लोग। और पैरासिटिक, पैरासिटिक आदमी की बॉडी में बहुत सारे वॉर्म घुस जाते हैं ना, ये राउंड वॉर्म, एस्केरिस, हाँ, और ये टेप वर्म वगैरह आंत वांत में घुस जाते हैं, नुकसान पहुंचाते हैं। कहाँ पढ़ेंगे? एनिमल kingdom में, जब ये केंचुआ वेंचुआ का खानदान पढ़ेंगे और फ्लैट वर्म खानदान वानदान पढ़ेंगे, वहां देखेंगे। ठीक है, ये लोग पैरासिटिक, सेप्रोफिटिक एग्जाम्पल मक्खी वक्खी हो गई, होलोजोइक खुद ही हम लोग हो गए। आगे बढ़ो, कैसे आगे बढ़ोगे? ऐसे बढ़ोगे। इसके फायदे देखो, fivekingdomclassification के क्या फायदे हैं।
It has put together related organisms. इसने भाई बहन रिश्तेदारों को एक साथ रखा जो पहले अलग किंगडम्स में थे, which were placed in different kingdoms in earlier classification. For example, for example Chlamydomonas, Chlorella, ये दोनों पहले प्लांट kingdom के अंडर में थे विद एल्गी। हमने बताया था ना, बाबा थे ना, बाबा कौन बाबा? कैरोलस लिनियस। उनने क्या किया था? टू kingdom दिया था, प्लांट kingdom, एनिमल kingdom. जिसके पास सेल वॉल उसको डाल दिया प्लांट kingdom में, इनको भी प्लांट kingdom में डाला था। और पैरामीशियम और अमीबा उनको भी प्लांट kingdom में डाला था। आज की डेट में, आज की डेट में Chlamydomonas, Chlorella, Paramoecium, Amoeba, ये सब के सब kingdom Protista के अंदर में आते हैं। और ये हो गया कितना टका इंपॉर्टेंट? सौ टका। कितना टका बच्चा लोग? सौ टका। और सौ टका पढ़ाई करो तो सौ टका रिजल्ट आएगा। हाँ, बनना है ना डॉक्टर, आगे बढ़ो फिर। Chlamydomonas, Chlorella, Paramoecium, Amoeba सबको डाला kingdom Protista में, ठीक है। बोले कि तुम गलत जगह गए हो, तुम गलत खानदान में चले गए हो, तुम वहां के हो ही नहीं, वापस अपने घर आओ, वापस अपने घर आओ बोला। घर गया था Protista, और ये किसके घर में गया था? पैरामीशियम अमीबा एनिमल के घर में, एनिमल kingdom. और Chlamydomonas, Chlorella किसके घर में गए? पेड़ के घर में, प्लांट kingdom. सबको बोला तुम्हारा घर Protista था, बच्चे जाते हैं ना दूसरे के घर में खेलने। पैरामीशियम अमीबा किसके घर खेलने गए? एनिमल kingdom में। Chlamydomonas, Chlorella किसके घर खेलने गए? प्लांट kingdom में। सबको बोला, किसने बोला, किसने दिया 5 kingdom? विटेकर जी ने। विटेकर बोले बेटा घर में आ तू अपने, ठीक है। Chlamydomonas एक बच्चे का नाम, दूसरा बच्चा Chlorella, तीसरा पैरामीशियम, चौथा अमीबा। ये चारों बच्चों को बोला चलो अपने घर वापस आओ, बहुत खेल लिया तुमने, आगे बढ़ो, फिर खेल लिया ज्यादा तो। छह kingdom classification, ये क्या आ गया ये, और उसके बाद भी आया। पर इसको जानने के पहले क्या याद रखोगे अपना motto? We aim, we work hard and we conquer. ठीक है, three kingdom classification और थ्री डोमेन classification दोनों है अलग अलग। Three kingdom दिया Ernst Haeckel ने और थ्री डोमेन दिया किसने? Carl Woese. अभी आगे आएगा। थ्री डोमेन का ही दूसरा नाम 6 kingdom classification है। कुछ कठिन नहीं है। इन्होंने क्या किया पता है, जो बैक्टीरिया लोग थे ना उनको दो डोमेन में बांट दिया, bacteria and archaebacteria. Archaea जो होते हैं वो सबसे पुराने वाले बैक्टीरिया हैं और बैक्टीरिया आज की डेट वाले you bacteria, ठीक है। तो इन दोनों को अलग अलग बना दिया, डोमेन बैक्टीरिया, डोमेन आर्किया, और बाकी जो थे प्रोटिस्ट, प्लांट, फंजाई, एनिमल, सबको एक में डाल दिया। क्या था? यूकैरिया। ये हो गए तीन डोमेन, बैक्टीरिया, आर्किया, यूकैरिया। और छह kingdom कौन से हुए? बैक्टीरिया, आर्किया, प्रोटिस्ट, हाँ, फंजाई, प्लांट, एनिमेलिया, ये हो गए छह kingdom. किसने दिया? Carl Woese. किसने दिया? Carl Woese, Carl Woese, Carl Woese, Curly Woese, Carl Woese. छह kingdom, तीन डोमेन, ठीक है। kingdom मोनेरा को दो डोमेन में बांटा, archaea and bacteria. Third domain eukarya contains all four kingdoms, fungi, Animalia, Protista, Plantae, सबको एक तरफ, और बैक्टीरिया को दो में बांट दिया, ठीक है। इसको बहुत ज्यादा आज एक्सेप्ट नहीं किया गया क्योंकि सबसे सही कौन सा पड़ता है? पांच kingdom, ठीक है। अब आगे देखो, क्वेश्चंस पूछते हैं, नोट्स खत्म। Three kingdom classification was given by, अभी बताया था ना थोड़ी देर पहले, कौन हो सकता है इसमें से? Ernst Haeckel होंगे, क्योंकि Carl Woese ने दिया था three domain six kingdom, Copeland ने दिया था 4 kingdom, Ernst Mayer कौन थे? डार्विन ऑफ ट्वेंटियथ सेंचुरी। तो आंसर क्या होता है? Ernst Haeckel. Then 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 Chlamydomonas, Chlorella, Paramoecium, Amoeba, चार बच्चे थे ना, किस kingdom में डाल दिया? क्या घर था इनका, क्या असली घर है? Protista. और Chlamydomonas, Chlorella पहले किसके घर घूमने गए थे? प्लांटी के। अमीबा में और पैरामीशियम किसके घर घूमने गए? हम्म, एनिमेलिया के गए थे। तो अब तो नहीं है ना, वापस उनके पप्पा ने अपने घर बुला लिया। पप्पा कौन? विटेकर। इनने बोला बेटा घर आ, Protista में आ। आंसर क्या हुआ? Protista. ठीक है, खत्म होता है आज का वीडियो। होप आप सबको समझ में आया होगा। पसंद आया तो like, share and subscribe. Okay, bye.